सो हेलो एवरीवन आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो के अंदर। और हम अभी जिस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं वो है cable trays का। सो, ये दोस्तों एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है cable tray. Cable tray again it is used as a structural material. Structural material की तरह cable tray use होती है। जैसे हम लोग पानी की ट्रे होती है या फिर कोई कोल्ड ड्रिंक हम ट्रे में लेके जाते हो जा रहे होते हैं, उसी तरह से cable trays use होती है। इसका पर्पस भी वही है, ट्रे को कैरी करना। और इसमें अलग अलग तरह की cable trays आती हैं, मैं बताता हूँ आपको। So this is a type of cable tray. अगर जैसे आप देख सकते हैं इसके अंदर परफोरेशंस है। परफोरेशंस बोलो या फिर it is also called, the hole दिख रहे हैं, परफोरेशन दिख रही है, so it is called perforated cable tray. Perforation होता है इसलिए परफोरेटेड cable tray होता है, cable trays होती हैं। फ्रेंड्स इसके अंदर अलग अलग तरीके होते हैं। This is called, this is the width of cable tray, ये इसकी विड्थ है, ये इसकी हाइट है, इसकी हाइट है cable tray की, और ये जो है इसकी लेंथ है। इसकी जो लेंथ है फ्रेंड्स, इसकी लेंथ जो है वो फिक्स है, that is 2.5 metres. 2.5 metre length cable tray की फिक्स होती है इसके अंदर। उससे छोटी cable tray नहीं होता, मिनिमम टुकड़ा उसका उतना होता ही होता है। और ये जो है ये कितने भी साइज की हो सकती है। It starts with 50 M M, 2 inch की cable tray से शुरू होती है, और इसकी हाइट 25 एम एम, 50 एम एम, उसके ऊपर 75 एम एम के ऊपर भी cable tray की हाइट हो सकती है, राइट। और इस एक चीज़ और फ्रेंड्स इसके अंदर ध्यान रखना है हमें कि cable tray का ये जो पोर्शन है, जो थिकनेस है पतरे का, जो शीट यूज होती है, मेटल की शीट होती है, उसकी जो थिकनेस है उसको कहा जाता है गेज, या एम एम में बोले अगर हम कहें कि 16 गेज का हमारा स्टील है या शीट मेटल है तो that is 1.6 M M thickness, 1.2 M M thickness भी होता है, और 2 एम एम, सिर्फ 2 एम एम की थिकनेस की भी cable trays अवेलेबल होती है। We have to keep in mind. So perforated cable tray 2.5 metre minimum length आती है उसकी, विड्थ होती है उसकी, हाइट होती है उसकी, और थिकनेस होती है। इतनी चीजें होती हैं cable tray की जो हमें ध्यान रखनी होती है, that is perforated cable tray. Friends दो cable tray को जब ज्वाइंट करना होता है, सो देयर इज अ छोटी सी एक स्टील की प्लेट होती है, पट्टी होती है, which is called a coupler. दो कपल करता है दो cable tray को, एंड uh, वो जो cable tray की हाइट होती है उसकी इक्विवेलेंट ही होती है। एक cable tray को, दो एक cable tray को जब ज्वाइंट किया जाता है तो दोनों सिरों के ऊपर, दोनों साइड के ऊपर एक छो-, दोनों प्लेट छोटी छोटी प्लेटें लगती हैं। सो एक cable tray को कपल करने के लिए दो कपलर लगते हैं, क्योंकि एक वन साइड हुआ, दूसरा दूसरी साइड हुआ, and hence the name coupler of this cable tray. ये cable tray के साथ में भी आता है एंड एक्स्ट्रा भी मिले सकते हैं। Now this is a type of cable tray, इसको कहा जाता है लेडर टाइप cable tray. जैसे आप देख सकते हैं ये सीढ़ी जैसा है, सीढ़ी की शेप का है, इसके लिए इसको कहा कहते हैं ladder type cable tray ये आप देख सकते हैं, ये इसकी हाइट है, ये इसकी विड्थ है, ये इसकी लंबाई हुई एंड ये इसकी विड्थ हुई, ये कितना कितना बड़ा है, वो इसके अंदर दिख रहा है राइट सो जैसे परफोरेटेड cable trays थी, बिल्कुल उसी तरह से लेडर टाइप हमारी cable trays होती हैं। और ये भी ज़्यादा से ज़्यादा केबल अगर हमें बल्क क्वांटिटी ज़्यादा केबल्स एक साथ हमें ले करने, एक साथ रन करने हैं, उस केस के अंदर cable trays इस तरह से यूज़ होती हैं राइट और इसके अंदर भी यस फ्रेंड्स कपलर आते हैं as compare to perforated cable tray दोनों पीसीस को ज्वाइन करने के लिए इसके अंदर मिनिमम लेंथ नहीं है but yes we prefer 2.5 metre of length for this type of cable tray right और फाइनली फ्रेंड्स एक अलग तरह का मैं बताऊँगा cable trays में बताऊँ this is called a race way जैसे cable trays में हमने देखा कि परफोरेशंस होते हैं that is called perforated cable tray और ये इस तरह का जो cable trays है that is called a race way आप देख सकेंगे, इसको ये पूरा का पूरा सॉलिड मेटल का है विदाउट एनी परफोरेशंस और holes unlike ladder type cable tray ये थ्रू एंड थ्रू मीटर में रन होता है। And this is how it is use this is called a race way GI के रेस वे हैं गैल्वेनाइज्ड आयरन के। एंड फ्रेंड्स इसमें एक चीज़ यहाँ मैं बताना चाहूँगा आपको, चाहे वो परफोरेटेड cable trays हो, चाहे वो जीआई cable trays हो, अगर वो हमें सीलिंग में लगानी है, अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सीलिंग है, यहाँ पे एक लगा हुआ है, ये जो दिख रहे हैं this is called fully threaded rod ये फुल्ली थ्रेडेड रॉड क्या होता है फ्रेंड्स आप देख सके यहाँ पे ये एंगल है एंगल के अंदर वो फुल्ली थ्रेडेड रॉड लग गया है और ये इस तरह से सीलिंग के अंदर लगता है with the use of bullet fastener friends bullet fastener क्या होता है, ये किस तरह से काम लगता है कि जब भी हमारा सीलिंग है, सीलिंग के अंदर होल किया जाता है ड्रिल मशीन से। ड्रिल मशीन से होल करके एक सिलेंडर होता है, छोटा सा सिलेंडर, उस सिलेंडर को उस होल के अंदर डाल दिया जाता है and there is a small switch, उसको नीचे से वो हैमर से थोड़ा से हथौड़ी से ठोका जाता है, उसके अंदर लेग्स होते हैं, जो लेग्स इस तरह से खुल जाते हैं। जैसे वो लेग्स खुल जाते हैं वो सिलेंडर नीचे बिल्कुल नहीं आता है और उसकी जो पकड़ होती है मजबूताई से वो पकड़ लेता है दीवार को। And this is the reason कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर वजन है cable trays के अंदर, सो वो वजन ज़्यादा से ज़्यादा भी cable trays ले सकती है, just because of this reason, इसलिए बुलेट फास्टनर यूज होते हैं। I wish cable trays का आपका जो डाउट्स है या कंसेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा एंड आई विश कि you have gain something out of it. और अगर कुछ भी आपको क्वेरी है तो प्लीज इस चीज़ को रिवर्ट बैक करें। Thank you so much. This is Ankit Agarwal signing off. Thank you so much.